Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 10 मार्च 2022 के haryana current affair हम लोग जो है ना पढ़ने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अगर आप लोगों ने स्टार आईक्यू चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा इस पर्टिकुलर वीडियो को। दोस्तों आज का हमारा पहला सवाल क्या होगा कि हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग की 1407 करोड़ विकास परियोजना के उद्घाटन व शिलान्यास जो है ना किया गया है। कहने का मतलब यह है कि हरियाणा के कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर National Highway Authority of India, जिसको आप लोग बोलते हो एनएचएआई, इसके अंदर टोटल 1407 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए गए हैं और उन परियोजनाओं का कुछ एक का तो उद्घाटन किया गया है और कुछ एक का जो है ना नींव रखा गया है। तो ये डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा का गुरुग्राम, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इसमें भारत के केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जो है ना वो भी शामिल थे। मैं आप लोगों को एक बात बता देता हूं कि हमारा हरियाणा का जो बजट आया है, इसके अलावा थोड़ा टाइम पहले जो है ना लगभग एक महीने पहले बजट आया था, 1 फरवरी को केंद्रीय बजट, यूनियन बजट। उसके अंदर पीएम गति शक्ति के तहत टोटल 7 इंजन है। 7 इंजन आपके कौन-कौन से हैं? एक तो रेल है, एक रोड है, इसके अलावा मास ट्रांसपोर्ट है। मास ट्रांसपोर्ट होता है जैसे गाड़ी, ये आपके बस वगैरह जो है व्हीकल है, ठीक है। इसके अलावा आपका लॉजिस्टिक हब है, पोर्ट है, एयरपोर्ट है और एक आप लोगों का जो वाटरवे है। ऐसे 7 आपके जो है ना इंजन है ये। इनमें से जो रोड है, स्पेशली जो रोड के लिए यानी कि जो सड़क के लिए जो है ना इन्होंने 20,000 करोड़ रुपए जो है ना दिए थे और 20,000 करोड़ के लिए जो है ना टोटल 25,000 किलोमीटर नेशनल हाईवे बनाने का टारगेट रखा था एक साल के अंदर। तो ऐसे ही उसी परियोजनाओं के चलते हुए ये 1407 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए गए हैं हरियाणा के गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट में। ये याद रखना। गुरुग्राम के अंदर आप लोगों को ये याद रखना है कि ऑर्गेनिक मंडी भी बनाई जाएगी। मैंने आपको रिसेंट पढ़ाया था। गुरुग्राम में रिसेंटली कला रामचंद्रन नाम की महिला जो है ना वो आयुक्त आई है, पहली महिला आयुक्त आई है। अब से पहले यहाँ पे कोई महिला आयुक्त नहीं आई थी इस डिस्ट्रिक्ट की। इसके अलावा आपको गुरुग्राम का ये याद रखना है कि यहाँ पे इसको मिलेनियम सिटी कहते हैं। इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका हेडक्वार्टर यहीं पे ही है आपका गुरुग्राम में। जोमेटो का, बाटा का, पेटीएम बैंक का, इन सब का हेडक्वार्टर भी गुरुग्राम में है। गुरुग्राम में हरियाणा का 11वां नगर निगम भी है जिसका नाम है मानेसर, जिसकी घोषणा की गई थी कब? 23 दिसंबर 2020 को उसकी घोषणा की गई थी। अगला सवाल हमारा है कि इंस्पायर अवार्ड को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली प्रतियोगिता के लिए हाल ही में हरियाणा के किस विद्यार्थी का चयन हुआ है? इंस्पायर अवार्ड को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली प्रतियोगिता के लिए हाल ही में हरियाणा के विशाल नाम के स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। ये विशाल हरियाणा के फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। याद रखिएगा, फतेहाबाद का एक गांव है गाजूवाला, यहाँ के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय के 9th class के स्टूडेंट है ये। इन्होंने एक मॉडल बनाया है, बेंच का मॉडल बनाया है और ये एक अनोखा बेंच का मॉडल बनाया है। इसके लिए इनका राष्ट्रीय स्तर पर जो प्रतियोगिता हो रही है उसमें सिलेक्शन हो गया। अगर इनका जो ये मॉडल है ये सिलेक्ट हो गया फाइनली तो इनको राष्ट्रपति अवार्ड देंगे और इसके लिए एक लाख रुपए का जो है ना इनको पुरस्कार भी दिया जाएगा। अगला सवाल है, और एक बात और है, ये जो फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट है ना, फतेहाबाद के अंदर हरियाणा का पहला चार मंजिला बस स्टैंड भी है। मतलब हरियाणा के और किसी डिस्ट्रिक्ट में चार मंजिला बस स्टैंड नहीं है, अकेले फतेहाबाद में है, जिसकी जो नींव है वो साल 2016 के अंदर रखी गई थी। विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप भारत की टीम के कुल 12 खिलाड़ी जो है ना शामिल होंगे, जिनमें से हरियाणा के कुल कितने खिलाड़ी शामिल होंगे? अभी आप लोगों के इन फ्यूचर में विश्व महिला एलीट बॉक्सिंग चैंपियनशिप होने वाली है, जिसमें से कुल 12 खिलाड़ियों का जो है ना सिलेक्शन हुआ है। इनमें से हरियाणा के टोटल 8 खिलाड़ी है। मजे की बात यह है, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा हरियाणा के ही है। हरियाणा बॉक्सिंग संघ के अध्यक्ष है मेजर सत्यपाल सिद्धू, इन्होंने जो है ना सारी जानकारी दी है। सर ये प्रतियोगिता होगी कहाँ पे? ये होगी तुर्की के अंदर होगी। इंदिरा गांधी खेल स्टेडियम दिल्ली के अंदर ट्रायल हुए थे। इसमें से जो है ना मेन मेन खिलाड़ी सबके नाम बताता हूँ आपको मैं। भिवानी से 48 किलोग्राम भार वर्ग में नीतू घनघस है, इन्होंने रिसेंटली गोल्ड मेडल भी जीता था। 60 किलोग्राम भार वर्ग में जैस्मिन है, इक्यासी किलोग्राम भार वर्ग में पूजा रानी वोहरा है, रोहतक से 50 किलोग्राम भार वर्ग में अनामिका है, चौवन किलोग्राम भार वर्ग में शिक्षा नरवाल है, तिरसठ किलोग्राम भार वर्ग में परवीन है, सतावन किलोग्राम भार वर्ग में मनीषा है और हिसार से पिचहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में स्वीटी बुरा इन खिलाड़ियों में शामिल है। तुर्की की बात करो तो तुर्की की राजधानी अंकारा है, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। और करेंसी जो है ना टर्किश लीरा है। यहाँ के राष्ट्रपति का नाम रेसिप ताइप है, ये भी याद रखना। हरियाणा बजट 2022 के अनुसार कितनी नई बसें खरीदी जाएगी? तो हरियाणा के बजट 2022 के अनुसार जो है ना टोटल बसें खरीदी जाएगी तो 2000, ठीक है, 2000 बसों को रोडवेज बेड़े के अंदर शामिल किया जाएगा। 1000 बसें हरियाणा राज्य परिवहन द्वारा जो है ना खरीदी जाएगी और इसके साथ ही जो है ना डेढ़ सौ हीट वेंटिलेटेड एयर कंडीशन बसें भी खरीदी जाएगी। इसकी प्रक्रिया लास्ट चरण में ही है बिल्कुल। बेड़े में 50 और लग्जरी बसें जोड़ी जाएगी, जिनको मिनी बसें जोड़ी जाएंगी कहिएगा। मतलब इसमें जो है ना केंद्र सरकार का भी सहयोग रहेगा और हरियाणा सरकार का भी सहयोग रहेगा 50-50 परसेंटेज के साथ। हरियाणा सरकार किस जिले में महाभारतकालीन थीम पार्क स्थापित करने वाली है? तो हरियाणा सरकार महाभारतकालीन थीम पार्क कुरुक्षेत्रा में जो है ना वो बनाने वाली है, यानी कि ए ऑप्शन इस सवाल का ठीक है। इसके लिए बजट में 205 करोड़ रुपए दिए हैं। इसमें जो महाभारत के युद्ध को प्रदर्शित किया जाएगा। इसके अलावा कृष्णा सर्किट योजना होगी, इसमें भारत सरकार की सतानवे करोड़ की सहायता होने वाली है। श्रीमद् भागवत गीता है, महाभारत से संबंधित थीम है, मल्टीमीडिया शो है, ब्रह्म सरोवर के शाम के टाइम में जो लाइटिंग का आपका जो शो है, ये सभी जो है ना यहाँ पे थीम पार्क के अंदर एड ऑन किए जाएंगे।
इसके अलावा हरियाणा ने ना जो पर्यटन को स्पेशली बढ़ावा देने के लिए जो महेंद्रगढ़ की जो ढोसी पहाड़ी है वहाँ पे ropeway, wellness centre, paragliding, rock climbing, ठीक है ना, ये गाइडिंग टूर, ये सारी योजनाओं को शामिल किया है। एक बात और, हरियाणा का जो यादविंद्र गार्डन है पिंजौर पंचकुला के अंदर, उसको भी थोड़ा सा अच्छे से मॉडिफाई किया जाएगा ताकि पर्यटन उसमें ज़्यादा आ पाए। और सूरजकुंड मेला जैसे होता है वहाँ पे एक लाइटिंग शो वगैरह होता है, म्यूज़िकल फवारे वगैरह होते हैं, वैसे वैसे पिंजौर गार्डन के अंदर भी होने वाले हैं आने वाले टाइम में। आप लोगों के लिए एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं, इस सवाल का आंसर दीजिएगा कि हरियाणा में ऋषिकुलम विद्यापीठ की स्थापना कहाँ की गई है? पेहोवा, आदिबद्री, सफीदो, सोहना। इसका कमेंट में आप जवाब दीजिएगा। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।